हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग आज का पेपर यानी जो 17 january 2023 को जो आपका सीटेट का एग्जाम हुआ है, इसमें किस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं, क्या चेंजेस हुए हैं, तो दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में। आप लोग प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों अगर हम बात करें सीडीपी की, जो आपके क्वेश्चन डेली मतलब हर शिफ्टों में पूछे जा रहे हैं, इससे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वही सारे क्वेश्चन नॉर्मल क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, नॉर्मल है, आप कर सकते हो। और हिंदी मैथ को लेकर जो भी सारे क्वेश्चन हैं जिस तरह से आते हैं हर शिफ्टों में आए हुए हैं उसी तरह से पूछे जा रहे हैं। लैंग्वेज को ले लें, इंग्लिश और संस्कृत आपका उर्दू है, ये सब भी जो पूछे जाते हैं हर शिफ्टों में वही सब पूछे जा रहे हैं। ईवीएस में थोड़ा बहुत, जैसा कि मैंने इससे पहले की भी वीडियो में बताया था, दो तीन क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दे रहा है, तो आपको उसके लिए बिल्कुल घबराना नहीं है। और आज आपका आज वाला जो पेपर था उसमें ईवीएस के क्या चेंजेस हुए हैं हम लोग जानेंगे। अभी आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पे किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ सिलेबस पूछा गया है, बस थोड़ा सा लेवल उसका बढ़ा देता है, सिक्स टू एट दो तीन क्वेश्चन, अदर नहीं। बाकी आज का पेपर तो मुझे नॉर्मल लगा, सारी चीज़ें जो क्वेश्चन जिस टॉपिक से पूछे गए हैं आप यहाँ पे देखते हैं ईवीएस का क्या चीज़ें हैं। आप टॉपिक देख पा रहे होंगे, राष्ट्रीय वृक्ष बरगद का जो मैंने एनसीईआरटी की बुक में आपको जो ये पूरा चैप्टर है बरगद से रिलेटेड, मैंने इसे बहुत अच्छे से बताया है, जिन लोगों ने नहीं देखा है जाकर देख लीजिएगा। इस यहाँ से राष्ट्रीय वृक्ष ये क्वेश्चन आपसे किया गया है, निपुण से किया गया है। जैसा कि कल ही अभी मैंने वीडियो दिया था आपको निपुण से फुल फॉर्म आपको दिया है पूरी वीडियो, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो लोग जरूर देखिएगा, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं बार बार फुल फॉर्म निपुण से, परख से, एनसीएफ से, यहाँ से वो सारे क्वेश्चन आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं। मैंने कल की वीडियो में सारा बहुत कुछ डिटेल में बताया, आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिएगा। और यूटी केंद्र शासित प्रदेशों का जोड़ा यहाँ से क्वेश्चन किया गया था। चांगपा जनजाति से क्वेश्चन किया गया था। दोस्तों इसमें कुछ भी नया नहीं है, आप बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो देकर आते हैं जिन्होंने डीपली नहीं पढ़ा है, बस उन टॉपिक को छुआ है। जैसे स्लॉट से क्वेश्चन हर पेपर में पूछे जाते थे, हर शिफ्टों में पूछे जाते थे, रेगिस्तानी ओक है, हाथी से रिलेटेड है, तो ये सारे क्वेश्चन हमेशा मतलब हर शिफ्टों में पूछे जाते हैं। तो जो स्टूडेंट उन उन टॉपिक के अलावा अदर पर ध्यान नहीं दिए, उनको सारे जो कुछ क्वेश्चन थोड़ा चेंज हो जा रहे हैं तो उनको नए दिख रहे हैं। तो दोस्तों थोड़ा जिन लोगों ने भी एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ा होगा वो पूरा का पूरा क्वेश्चन करके आएंगे, कुछ भी घबराना नहीं है। लेखा रेवो अभी मैं इसके बारे में पूरा डिटेल में बताती हूँ, मैंने बताया भी है, लेकिन दोस्तों आपका जब ये पूछ रहा है शिफ्टों में तो जाहिर सी बात है आज पूछा है तो कल भी पूछेगा, उसी को थोड़ा चेंज करके पूछेगा। तो इस टॉपिक को हम लोग अभी डिटेल में देखेंगे। वाष्पीकरण से क्वेश्चन किया गया है, इसका दो तीन शिफ्टों से ये आया हुआ है, ये रिपीट कर रहा है। लहसुन का कौन सा भाग खाया जाता है, यहाँ से क्वेश्चन किया है। डिस्कैलकुलिया से क्वेश्चन किया गया है।
आ, जैसा कि इसको मैंने बताया, यहाँ से दो तीन नंबर कंफर्म रहता है डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया से, डिस्प्रेक्सिया से। पेडागोजी जो आपकी पंद्रह नंबर आती है हर शिफ्टों में, वो नॉर्मल पूछी जा रही है, कोई टेंशन नहीं है उसमें, आप लोग बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे दोस्तों चांगपा जनजाति, क्योंकि मैंने डेली जो आपका पेपर में जिस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है, अगर थोड़ा भी चेंज लग रहा है कि आज ये नया टॉपिक मिला है, आज ये नया क्वेश्चन मिला है, तो मैं उस क्वेश्चन का, उस टॉपिक का डिटेल आपको दे रही हूँ, ताकि वो नेक्स्ट शिफ्ट में अगर आता है तो आप लोग कंफ्यूज ना हो, आपको नया ना लगे। तो दोस्तों हम आज इसे, इस टॉपिक को देखेंगे। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एनसीईआरटी का पूरा पेज आप देख सकते हैं, यहाँ पे चांगपा से रिलेटेड ये पिक्चर पूरी देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों इसको मैं पढ़ती हूँ, आप लोग ध्यान से एक एक लाइन को पढ़िएगा, क्योंकि यहाँ से आज आपका क्वेश्चन आया हुआ है और श्योर है कि ये रिपीट होगा, कल के शिफ्ट में देखने को मिलेगा, इसके बाद भी मिलेगा। तो आप लोग यहाँ पे पूरा डिटेल में देख लीजिए। वहाँ मैं मिला नमाग्याल से, उन्हीं से मुझे चांगपा के बारे में पता चला। इतने बड़े इलाके में सिर्फ पाँच हज़ार लोग चांगपा घुमंतु लोग हैं, जो हमेशा एक ही जगह पर नहीं रहते, अपनी भेड़ बकरियों के झुंड को लेकर पहाड़ों में हरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। कहाँ पर ये भेड़ बकरियों के झुंड को लेकर पहाड़ों में हरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं। इन्हीं जानवरों से इन्हें अपनी ज़रूरत का सामान मिल जाता है, दूध, मांस, टेंट के लिए चमड़ा, स्वेटर और कोट के लिए ऊन आदि। ये सारी चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा। भेड़ बकरियां ही इनकी सबसे बड़ी पूंजी हैं। जितनी भेड़ बकरियां उतना ही ऊंचा परिवार का स्तर। चांगपा खास तरह की बकरियां पालते हैं, ये लाइन आप ध्यान दीजिएगा। चांगपा जो है ये खास तरह की बकरियां पालते हैं, जिनके बालों से दुनिया की मशहूर पश्मीना ऊन भी बनती है। अगला पेज यहाँ पे हम देखते हैं, जितनी ठंडी और ऊंची जगह होगी इन बकरियों के बाल भी उतनी ही ज़्यादा और नरम होंगे, इसीलिए चांगपा इतनी मुश्किल हालात में भी इतनी ऊंचाई पर रहना पसंद करती है। यही है इनकी ज़िंदगी। मैं मोटरसाइकिल पर तो अपना थोड़ा ही सामान लाया था, लेकिन ये लोग अपना पूरा घर और सामान घोड़ों और याक पर लाद कर घूमते हैं। कौन? चांगपा जो जनजाति है, ठीक है। जब आगे बढ़ बढ़ना हो तो ये सिर्फ ढाई घंटे में अपने डेरों समेट कर डेरा समेट कर निकल पड़ते हैं। जहाँ ठहरना हो वहाँ कुछ ही देर में ये अपने टेंट गाड़ लेते हैं और तैयार हो जाता है इनका घर। आपका स्वागत है कहते हुए नमग्याल मुझे बहुत बड़े तिकोने टेंट में ले गया। ये अपने टेंटों को रेबो कहते हैं। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आज आपका आया हुआ है, अपने टेंटों को ये क्या बोलते हैं? रेबो। अब आगे देखेंगे, याक के बालों से बुनाई करके चांगपा पट्टियां बनाते हैं, जिन्हें सील कर जोड़ लेते हैं। ये बहुत मजबूत होती हैं और गर्म भी। मैंने देखा कि ये दोस्तों यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, चांगपा की भाषा में चांगथांग का मतलब है ऐसी जगह जहाँ बहुत कम लोग रहते हैं। इस लाइन को ध्यान दीजिएगा, चांगपा की भाषा में चांगथांग का मतलब है ऐसी जगह जहाँ बहुत कम लोग रहते हैं। इसको भी आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ है। बच्चों की विभिन्न भाषाओं में भी ऐसे शब्द हैं, क्या इस पर चर्चा हो सकती है? तो यहाँ आगे हम देखेंगे अब इसे।
रेबो के पास ही भेड़ बकरियों को रखने के लिए जगह बनी थी, इसे चांगपा लेखा कहते हैं। किसको? रेबो के पास ही भेड़ बकरियों को रखने के लिए जगह बनी थी, इसे चांगपा जो है लेखा कहते हैं। लेखा की दीवारें पत्थरों और चट्टानों को एक दूसरे पर रख कर बनाते हैं। हर परिवार अपने जानवरों के झुंड पर पहचान के लिए खास निशान बनाता है। रोज सुबह झुंड को लेखा से बाहर निकालकर गिन कर चराने ले जाते हैं। तो दोस्तों आप अब लेखा और रेबो के बारे में पूरी तरह से समझ पा गए हो, समझ गए होंगे। रेबो के पास ही भेड़ बकरियों को रखने के लिए जगह बनी थी, ठीक है, इसे चांगपा लेखा कहते हैं। अब ये लेखा क्या है? लेखा की दीवारें पत्थर और चट्टानों को एक दूसरे से रखकर बनाते हैं। हर परिवार अपने जानवरों के झुंड पर पहचान के लिए खास निशान बनाता है। रोज सुबह झुंड को लेखा से बाहर निकालकर गिनकर चराने ले जाते हैं। तो दोस्तों अब ये रेबो और लेखा से रिलेटेड जो आपका क्वेश्चन, चांगपा से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा, आई होप कि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, आप लोग अच्छे से कर लेंगे। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपना लव और सपोर्ट बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए।